फिलिपिन्स में एक महिला ने फ्राइड चिकन देश के लोग प्रिया फास्ट फूड चेंज से ओर्डर किया। जब उसे खाना मिला तो वह दंग रह गई। मैं आपको बताती हूँ इसके बारे में। एलिक पेरेज ने जॉली पी से डीप फ्राइड चिकन ओर्डर किया क्योंकि उनका बेटा खाना चाता था। जब उसे पारसल मिला तो उसने देखा कि वह फ्राइड चिकन था। उन्होंने उस चिकन का तुकड़ा करने का बहुत कठिन लगा। इसलिए उन्होंने अपना हातों से उसे तोड़ने की कोशिश की तुकड़ा करने पर वह दंग रह गई कि डीप फ्राइड चिकन की जगह पर डीप फ्राइड हैंड टोवल भेजा गया था। हैरान महिला ने गुस्से में आकर फेस्बुक पर फोटो और विडियो साजा किये। उन्होंने इसे कैप्शन देते हुए लिखा मैं इससे हैरान और परेशान हूँ। मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि तॉल्या कैसे बैटन में आया और तला गया। क्या रसोये को नहीं पता था कि यह तॉल्या है और इसे फेक दे मुझे समझ में नहीं आ रहा है। इसके बाद फोटो और विडियो वाइरल हो गये। इसे 2.6 मिलियन से अधिक बार देखा गया। उनकी पोस्ट की 87,000 से अधिक शेर और 1000 कमेंस मिले है। सूत्रों के अनुसार जॉलीबी फूट्स की उस शाखा को अस्थारी रूप से बंद कर दिया गया है। क्योंकि घटना के बाद सुचता की चिंता थी। कमपनी ने कहा है कि गलती थी। और यह सूनिश्चित करने के लिए कि ऐसी घटना दुबारा ना हो, कर्मचारी और कौफिर से प्रसिक्षित किया जाएगा। झाल